बिल्कुल पंकज और देखे किसके सिर्साज सजेगा किसकी जोली में हार आएगी ये देखने वाली चीज रहेगी क्योंकि मध्या प्रयदेश, सेलंकाना, राजस्तान, 36 गड़ अपसे कुछी देर बाद तक्रीबान 8 बजे और आदे घंटे का ये वक्त बचा हुआ है आदे मतगणना होगी, 199 सीटों पर ही वोट वहांपर डाले गए ठेलंगाना की अगर बात करें तो 119 सीटों के नतीजए आज वहांपर आएगे, मिजोरम में चार दिसम्बर को मतगणना होगी मिजोरम में आज नहीं होने वाली है मतगणना पंकच और चार दिसम्बर को मतगणना होगी 7 नवंबर को 36 गड़ की 20 और मिजोरम की सफी 40 सिटों पर देखिए मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को मतदान हुआ था इसके लावा बात करें राजस्थान की तो राजस्थान में 25 नुवंबर को चुनाव हुआ था इसके लावा आज नतीजों का दिन है बात तेलंगाना की कर लेते हैं तो तेलंगाना में 30 नुवंबर को चुनाव हुआ था इनने वाली चीज रहेगी लगबर एक वजे तक तस्वीरे साफ हो जाएगी और अभी आधे घंटे का वक्त बचा हुआ धड़कने सभी की तेज़ा जहां पर कोंग्रेस या बीजेपी के निताओं की बात करें दोनों पार्टी के निताओं की धड़कने तेज़ा तो वहीं बदलाव होगा तो दूसरी तरफ अशोक घैलोत का साफ ये कहना था कि हमारी सरकार ने काम किया है इस बार रिवास बदलेगा और कॉंग्रेस की सरकार रिपीट होगी मध्या प्रदेश में अब कमल या कमलनात ये भी देखने वाली चीज रहेगी मध्या प्रदेश में भी काफी रोमांचे के मुकाबला रहा है करी टक कर देखने को मिली है और पंकज देखे जिस तरीके से आज नतीकों का दिन है और आधा घंटा लगवग बच चुका है पंकज और आधे घंटे बाद काउंटिंग शुरू हो जाएगी किस तरीके की तस्वीरे देखने को मिल र होता है और किसको जनता का भर पूर प्यार मिला है और उसके बाद जो तस्वीर है वो एकदम साफ हो जाएगी क्योंकि 8 बजे मतगरना शुरू होगी और उसके बाद धीरे धीरे जो मतगरना की तस्वीर है वो किलियर होती जाएगी